नमस्का दोस्तों तो कैसे आप लोग अगर आपके मान में ऐसा ख्याल था कि MediaTek Helio G8T और Helio P70 दोनों प्रोफेसारों में से कौनसे सब से बहत हरे तो आप बिल्कुल सही जगह पर आए इस वीडियो में आज मैं आपको दिखाऊंगा कि MediaTek Helio G8T और Helio P70 दोनों में से कौनसे सब से बहत हरे और क्यों सब से बहत हरे तो चलिए शुरू करते आज का वीडियो बिना कोई बक्त कवाए और ये वीडियो शुरू करने से पहले अगर आज चैनल पे नहें तो चैनल को सबस्क्राइब कर देना अगर वीदियो पसंद है चैनल को लाइक सबस्क्राइब कर देना अगर वीदियो ना पसंद है चैनल को दिल्लाइक भी कर देना तो चलिए शुरू करतें आज का वीडियो Mediatek Helio G80 लॉंच हुआ है 2020 quarter 1 पे लेकिन Mediatek Helio P70 लॉंच हुआ था 2018 quarter 4 पे मतलब लगबाग देड़ साल पहले Mediatek Helio P70 लॉंच हुआ था Helio G80 और Helio P70 दोनों 64-bit octa-core प्रोसेसर है आगा दोनों प्रोसेसर के CPU architecture की बात करे तो Helio G80 और Helio P70 दोनों 12 nm आर्किटेक्चर पे बनाई इसका मतलब दोनों का पावर देशिंसी लगबाग सेमी होगा अपम देखते दोनों प्रोसेसर का core configuration Helio G80 में दो हाई-पार्प्रोमेंस कोटेक्स A75 कोडे जिसका स्पीद है 2.0 GHz और 6 लोग पार्प्रोमेंस कोटेक्स A55 कोडे जिसका स्पीड है 1.8 GHz और Helio P70 में चार high performance cortex A73 core है जिसका speed है 2.1 GHz और चार low performance cortex A53 core है जिसका speed है 2.0 GHz तो high performance और low performance दोनों में ही Helio G80 बेटर है क्योंकि इसमें better generation core को इस्तमल किया गया है अगर दोनों प्रोफेसर के RAM की बात करें तो दोनों में dual channel LPDDR4X RAM है और दोनों में जो RAM का speed वो है 800 MHz अगर दोनों प्रोफेसर के memory support की बात करें तो Mediatek Helio G80 में EMMC 5.1 का support है लेकिन Mediatek Helio P70 में EMMC 5.1 और UFS 2.1 दोनों का ही support है अगर camera support की बात करें तो Helio G80, Helio P70 दोनों में single camera में 48MP का support है Helio G80 में dual camera में 16MP 16MP का support है लेकिन Helio P70 में dual camera में 20MP 16MP का support है और अगर video capture की बात करें, तो Helio G80 में हम 2K resolution पे और 30 fps पे हम video capture कर सकतें, और अगर full HD होता है, तो 60 fps पे कर सकतें, लेकिन Helio P70 में 2K में तो हम बिल्कुल भी कोई काम नहीं कर सकतें, अगर full HD भी होता है, तो उसके fps कितना होगा, इसके बारे में कोई इंप्रमेशन अवेलेबल नहीं है, तो इसका मदा video capture के मामले में Helio G80 obviously better है, अगर दोनों प्रफेसर के display support की बात करें, तो आप देख सकतें, कि Helio G80, Helio P70, दोनों में full HD plus तक का display का support है, लेकिन G80 में, जो overall full HD plus का resolution है, वो Helio P70 से थोला सा बेठा है, इसका मदा display support के मामले में Helio G80 obviously better है, अगर देखत जिसका speed है 150 Mbps, और Helio G80 में Bluetooth 5.0 का support मिलता है, लेकिन Helio P70 में Bluetooth 4.2 का support मिलता है, तो network connectivity के मामले में Helio G80 यहां पर बेठा रहे, अब हम देखतें, दोनों मज़र का graphics card, तो Mediatek Helio G80 में हमें जो graphics card मिलता है, वो है Mali G52 MC2, जिसका graphics card speed है 950 MHz, और Helio P70 में हमें मिलता है Mali G72 MP P3, जिसका graphics card का speed है 900 MHz, और अकर graphics card score की बात करें, तो Helio G80 जहां पर graphics card में score करता है 40,000 के आसपास, तो Helio P70 महाँ पर score करता है 27,000 के आसपास, तो यहां पर अब देख सकते हैं, कि Helio G80 graphics के मामले में, obviously Helio P70 से बिठाने, अब हैं कोई एक और score दीका था हूँ, इसका नाम है P70 स्कोर करता है 77, तो यहां ऐसा ही शियोर हों सकते है, Helio G80 का graphics card Helio P70 से बेटार है, अब हम देखते हैं, दोनों फरसर का Antutu benchmark score, तो Antutu version 8 में Helio G80 स्कोर करता है 2 लैप के आसपास, जोकिया करका Realme 6i का score है, और Mediatek Helio P70, Antutu version 8 में स्कोर करता है 1,56,000, तो Antutu score के मामले में Helio G80 obviously better है, और अगर मैं Geekbench score की बात करूँ, तो Geekbench version 5 में Helio G80 सिंगल कोर में स्कोर करता है 360, और Multicore में स्कोर करता है 300, और Helio P70 सिंगल कोर में स्कोर करता है 301, और Multicore में स्कोर करता है 1128, तो आप बाढ़िए इस वीडियो के conclusion की, आपने पूरे वीडियो में देख लिय Helio G80, Helio P70 से लगबाग हर एक मामले में better है, PCM ऐसे ही कह सकते, Mediatek Helio G80, Mediatek Helio P70 से obviously better है, तो आज के वीडियो ही तक उम्मीदे एक कॉंपेर्जन आपको पसंदा होगा, फ्यूचर में, आप Helio G80 related या फिर दूसरे किसी process related और कौन-कौन से वीडियो देखना चाहते मुझ इसके अबर वीडियो से जलूर बनाऊंगा, तो मिलके अगले वीडियो पे तब तक stay tuned and always remember, think positive, be positive, thank you.